Hello students, welcome again to learn with Dritiman. आज हम करने वाले हैं Hindi शिक्षण से संबंधित प्रश्न। हम डेली करेंगे, तो एक दिन हम Hindi शिक्षण के प्रश्न करेंगे, एक दिन हम सामाजिक अध्ययन के जो शिक्षण विधियाँ हैं वहाँ के प्रश्न करेंगे, क्योंकि आप इनको इग्नोर नहीं कर सकते हो। Hindi में आपके 15 मार्क्स जो है व्याकरण से और 15 मार्क्स जो है वो शिक्षण विधियों से पूछा जाता है। वहीं सामाजिक अध्ययन में भी आपके 10-12 मार्क्स शिक्षण विधियों से ही आते हैं। तो किस तरीके क्वेश्चन आते हैं आपके, तो ये आपको आइडिया हो जाएगा, क्योंकि मैंने यहाँ पर लास्ट ईयर या उससे पहले जो भी प्रश्न आए हुए हैं सभी यहाँ पर इंक्लूड किए हैं, जिससे आपको पता लग जाए। हम डेली करेंगे, एक दिन Hindi के और एक दिन सामाजिक अध्ययन के। इसके अलावा आपके इतिहास, भूगोल और Polity, राजनीतिक विज्ञान के जो टेस्ट है यूनिट वाइज वो लिए ही जा रहे हैं। तो जैसा कि मैंने आपको बताया है कि 150 में से 100 मार्क्स किस तरीके से तैयार करेंगे आप, वो मेरे साथ प्रैक्टिस करते करते आप कर जाएँगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन 1, भाषा है, भाषा क्या है? ऑप्शन है अर्जित संपत्ति, उत्तराधिकार से प्राप्त संपत्ति, ईश्वर प्रदत्त संपत्ति या सहजात योग्यता। तो सोचिए भाषा क्या है? अर्जित संपत्ति है, उत्तराधिकार से प्राप्त संपत्ति है, ईश्वर प्रदत्त संपत्ति है या सहजात योग्यता है। तो देखिए इसका आंसर क्या होगा कि भाषा जो है वो एक अर्जित संपत्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन 2 देखिए, उत्तराधिकार विधि रचना के लिए उपयुक्त है। उत्तराधिकार विधि रचना के लिए उपयुक्त है। ऑप्शन है शिशु स्तर पर, उच्च स्तर पर, प्रारंभिक स्तर पर या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें से कौन सा सही होगा? प्रारंभिक स्तर पर उत्तराधिकार विधि रचना के लिए उपयुक्त है, प्रारंभिक स्तर पर। नेक्स्ट है क्वेश्चन 3, भाषा कौशलों की संख्या है। भाषा कौशल की संख्या है 5, 4, 3 और 10। तो भाषा कौशल जो हैं हमारे लैंग्वेज स्किल वो कितने हैं? वो हमारे हैं 4। ठीक है, नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन 4, पाठ्य पुस्तक की विषय वस्तु का प्रस्तुतिकरण नहीं होना चाहिए। पाठ्य पुस्तक की विषय वस्तु का प्रस्तुतिकरण नहीं होना चाहिए। ज्ञात से अज्ञात की ओर, कठिन से सरल की ओर, स्थूल से सूक्ष्म की ओर और सरल से कठिन की ओर। तो शिक्षण सूत्र जो हैं वो भी आपको याद होने चाहिए। तो वहीं से ये प्रश्न है कि जो पाठ्य पुस्तक की विषय वस्तु का प्रस्तुतिकरण नहीं होना चाहिए। ठीक है, तो देखिए इसका आंसर जो है कि पाठ्य वस्तु की विषय वस्तु का प्रस्तुतिकरण ज्ञात, जो भी हमें ज्ञात है उससे अज्ञात की ओर होना चाहिए, बिल्कुल होना चाहिए। सी है स्थूल से सूक्ष्म की ओर होना चाहिए, जो प्रत्यक्ष है उसके बाद सूक्ष्म यानी कि छोटे छोटे भागों में उसका ज्ञान की ओर हम जाते हैं। नेक्स्ट सरल से कठिन की ओर, पहले इजी होता है फिर हम डिफिकल्ट की तरफ जाते हैं। लेकिन बी ऑप्शन जो है वो सही होगा कि कठिन से सरल की ओर नहीं होना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन फाइव, भाषा प्रयोगशाला में नहीं होता है। तो भाषा की जो प्रयोगशाला है उसमें नहीं होता है, क्या नहीं होता है? एक मोबाइल फोन नहीं होता है, माइक्रोफोन नहीं होता है, टेप रिकॉर्डर नहीं होता है या ईयरफोन नहीं होता है। तो देखिए भाषा प्रयोगशाला जो है वह भाषा को सिखाने के लिए प्रयोग में ली जाती है और यहाँ पर हम ईयरफोन का इस्तेमाल करते हैं। क्यों करते हैं? ताकि भाषा को सुनने के लिए, ठीक है। ये हमारा श्रव्य सामग्री है। टेप रिकॉर्डर ये भी हमारी श्रव्य सामग्री है, इसका प्रयोग करते हैं। माइक्रोफोन का भी करते हैं, लेकिन मोबाइल फोन का प्रयोग हम नहीं करते हैं भाषा प्रयोगशाला में। नेक्स्ट देखिए क्वेश्चन सिक्स, उच्चारण कौशल की परीक्षा किससे ली जा सकती है? उच्चारण कौशल की ऑप्शन है लिखित परीक्षा, मौखिक परीक्षा, निबंधात्मक परीक्षा या वस्तुनिष्ठ परीक्षा। तो खुद ही सोचिए कि उच्चारण कौशल है तो उसकी परीक्षा हम किससे ले सकते हैं? क्या हम लिखित परीक्षा लेके उच्चारण कौशल की परीक्षा ले सकते हैं? तो ये तो गलत है। सी ऑप्शन देखिए निबंधात्मक परीक्षा, नहीं, इससे तो लेखन कौशल की परीक्षा होगी। वस्तुनिष्ठ परीक्षा इससे भी नहीं होगी। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन बी मौखिक परीक्षा। नेक्स्ट सेवन है क्वेश्चन, भाषा शिक्षण की श्रुत लेखा अभ्यास विधि। श्रुत यानी सुनकर और लेखा यानी लिखना। श्रुत लेखा अभ्यास विधि का प्रमुख उद्देश्य नहीं है। कौन सा नहीं है ये शब्द देखना है, आप नहीं शब्द को बहुत ध्यान से देखेंगे। वर्तनी दोष दूर करना, शुद्ध लेखन की क्षमता का विकास करना, नवीन शब्दों का ज्ञान प्राप्त करना या हस्तलिपि सुधारना, ठीक है। तो सुनकर जो लिखा जाए, तो जब हम प्रैक्टिस कराते हैं तो प्रमुख उद्देश्य नहीं है, ये हमें यहाँ पर देखना है। वर्तनी दोष दूर करना, क्या ये प्रमुख उद्देश्य नहीं है? तो ये तो उद्देश्य है। नेक्स्ट है शुद्ध लेखन की क्षमता का विकास करना, ये भी है। और डी ऑप्शन देखिए हस्तलिपि सुधारना, ये भी है। तो राइट आंसर क्या हो, ये तो गलत हो गया। भाषा शिक्षण की श्रुत लेखा अभ्यास विधि का प्रमुख उद्देश्य नहीं है, तो प्रमुख उद्देश्य कौन सा नहीं है? श्रुत यानी कि सुनना और लेखा यानी लिखना। तो सुनकर जो लिखा जाए उसकी प्रैक्टिस, तो ये वाली जो मेथड है इसका प्रमुख उद्देश्य क्या नहीं है? वर्तनी दोष कर दूर करना इसका उद्देश्य नहीं है, शुद्ध लेखन की क्षमता का विकास करना इसका उद्देश्य नहीं है, या नवीन शब्दों का ज्ञान प्राप्त करना इसका उद्देश्य नहीं है, या हस्तलिपि सुधारना। तो देखिए जो हम डिक्टेशन लेते हैं बच्चों की तो वही मेथड है ये। तो उसका क्या उद्देश्य नहीं होता है? वर्तनी दोष दूर करना, ये तो होता है। शुद्ध लेखन की क्षमता का विकास करना, ये भी होता है। नेक्स्ट है नवीन शब्दों का ज्ञान प्राप्त करना, क्योंकि बच्चों को नए शब्द जो हैं वो भी सुनने को और लिखने को मिल रहे हैं, ये भी सही है। लेकिन यहाँ क्या पूछा है? प्रमुख उद्देश्य नहीं है हस्तलिपि सुधारना, ये इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है जितने की ये तीनों है। नेक्स्ट एट है, भाषा शिक्षण की सूत्र विधि का मूल स्रोत कौन सी भाषा है? संस्कृत भाषा, फ्रेंच भाषा, जर्मन भाषा या रूसी भाषा। तो भाषा शिक्षण की जो सूत्र विधि है उसका मूल स्रोत कौन सी भाषा है, कहाँ से वो भाषा जो है वो निकली है? तो इसका सही आंसर जो है वो होगा संस्कृत। नेक्स्ट है नाइन, लेखन और उच्चारण के लिए अनुकरण विधि उपयोगी है। कौन सी उपयोगी है ये विधि? प्रारंभिक स्तर पर उपयोगी है, माध्यमिक स्तर पर उपयोगी है, उच्च स्तर पर उपयोगी है या सभी स्तर पर उपयोगी है? तो इसका आंसर होगा ये विधि जो है वो जो छोटी कक्षाएँ होती हैं प्रारंभिक स्तर वहाँ के लिए उपयोगी होती हैं। नेक्स्ट है प्रारंभिक स्तर पर वाचन का मुख्य उद्देश्य है। वाचन का क्या उद्देश्य है? शुद्ध उच्चारण क्षमता का विकास करना, आत्मविश्वास बढ़ाना, शब्द भंडार में वृद्धि या भाषा ज्ञान कराना। तो इसका सही आंसर क्या होगा? प्राथमिक स्तर वाचन का मुख्य उद्देश्य क्या है? तो यहाँ जो प्रमुख उद्देश्य है वही आपको ढूंढना है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या होगा? शुद्ध उच्चारण क्षमता का विकास करना ही मुख्य उद्देश्य है। बाकी जो तीन है वो भी ठीक है, आत्मविश्वास बढ़ाना, इससे कॉन्फिडेंस आता है, शब्द भंडार में वृद्धि भी होती है और भाषा का ज्ञान भी होता है। लेकिन यहाँ पूछा है मुख्य उद्देश्य, तो हमें ये मुख्य वर्ड जो है उसको भी ध्यान में रखना है। तो शुद्ध उच्चारण क्षमता का विकास करना ही वाचन का उद्देश्य मुख्य है। द्वितीय भाषा शिक्षण की तुलनात्मक विधि है। द्वितीय भाषा कौन सी है जिसे हम सीख रहे हैं, ठीक है। एक होती है मातृभाषा जो बच्चे को आती है, और द्वितीय भाषा यानी वो सेकंड लैंग्वेज जिसको सिखाया जाना है। तो उसकी तुलनात्मक तुलनात्मक विधि है सिद्धांत प्रणाली, व्यतिरेकी प्रणाली, व्यास प्रणाली या तुलना विधि।
तो द्वितीय भाषा शिक्षण की तुलनात्मक विधि जो है वो है आपकी व्यतिरेकी प्रणाली, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन ट्वेल्व, मूल्यांकन उपयोगी है। मूल्यांकन उपयोगी है, देखिए किसमें उपयोगी होता है मूल्यांकन, इवैल्यूएशन, विद्यार्थी की प्रगति जानने में, विद्यार्थी की कक्षा उपस्थिति जानने में, विद्यार्थी के आचरण जानने में, या इनमें से सभी। तो हम क्यों करते हैं मूल्यांकन? तो मूल्यांकन जो है वो उपयोगी रहता है विद्यार्थी की जो प्रोग्रेस है उसको जानने के लिए, ठीक है। मूल्यांकन का अर्थ क्या होता है? विद्यार्थी की जो प्रगति है उसको जानने में उपयोगी रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन थर्टीन, Hindi शिक्षण में उपलब्धि की जांच की जा सकती है। तो किससे कर सकते हैं हम Hindi शिक्षण में उपलब्धि की जांच? बुद्धि परीक्षण से, निबंधात्मक प्रश्नों से, प्रोजेक्ट परीक्षण से या उपलब्धि परीक्षण से। तो ये तो यहाँ देखकर ही पता लग रहा है कि यदि बुद्धि मापन का संबंध है तो बुद्धि परीक्षण करेंगे, ठीक है। निबंधात्मक प्रश्न जो है वो लिखित परीक्षा है, प्रोजेक्ट परीक्षण ये अलग हो गया, लेकिन हमें करना है उपलब्धि, यानी कि विद्यार्थी ने कितना अचीव किया है, तो इसके लिए करेंगे उपलब्धि परीक्षण। नेक्स्ट क्वेश्चन फोर्टीन, यदि कोई विद्यार्थी अशुद्ध लिखता है तो आप क्या उपचार करेंगे? ऑप्शन देखिए, निदानात्मक परीक्षण, उपचारात्मक परीक्षण, माँ-बाप से शिकायत या उसे दंड देंगे। तो यहाँ हमें ऑप्शन को यदि उसमें दिखाई दे रहा है कि माँ-बाप से शिकायत यानी नकारात्मक जो पहलू हैं उनको तो हमें पहले ही डिलीट कर देना है। माँ-बाप से शिकायत, उसे दंड देंगे, दो ऑप्शन गलत हो गए। अब हमें क्या करना है, विद्यार्थी अशुद्ध लिख रहा है तो उपचार जो है वो करेंगे उपचारात्मक परीक्षण से, क्योंकि हमने निदानात्मक परीक्षण से तो देख लिया कि विद्यार्थी जो है वो गलत लिख रहा है, ठीक है। निदान होता है यानी कि पहचान करना, ठीक है, पहचान कर लिया हमने, अब हम उसका क्या करेंगे, उपचार, तो उपचार करेंगे उपचारात्मक परीक्षण से। नेक्स्ट है क्वेश्चन फिफ्टीन, मौन वाचन का प्रकार है। मौन वाचन का प्रकार कौन सा है? संवेद वाचन, द्रुत वाचन, वैयक्तिक वाचन या अनुकरण वाचन। तो वाचन के दो प्रकार हैं, मौन वाचन और सस्वर वाचन, ठीक है। तो उन्हीं में मौन वाचन के जो प्रकार हैं वो भी हैं और सस्वर वाचन के भी प्रकार हैं। तो यहाँ पूछा है मौन वाचन के प्रकार कौन सा है, तीन जो है वो मौन वाचन के प्रकार नहीं है। तो यहाँ आंसर जो है वो है द्रुत वाचन, ये मौन वाचन का प्रकार है, और संवेद वाचन, वैयक्तिक वाचन, अनुकरण वाचन ये सभी सस्वर वाचन के प्रकार हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन सिक्सटीन, किसका संबंध बोलने के कौशल के विकास से नहीं है? ऑप्शन देखिए, शुद्ध उच्चारण, सस्वर वाचन, कविता पाठ या प्रतिलिपि। तो किसका संबंध बोलने के कौशल के विकास से नहीं है? बिल्कुल पता लग रहा है शुद्ध उच्चारण, यहाँ तो बोल ही रहे हैं।
सस्वर वाचन यहाँ भी बोलने के कौशल का विकास हो रहा है, कविता पाठ यहाँ भी हो रहा है, लेकिन प्रतिलिपि ये नहीं है बोलने के कौशल के विकास से संबंधित। नेक्स्ट है सेवनटीन, भाषा कौशल में सबसे पहले किस कौशल का विकास करना चाहिए? तो किसका करना चाहिए? हमारे चार भाषाई कौशल हैं, लेखन, वाचन, श्रवण या उच्चारण। तो सबसे पहले क्या होगा? सबसे पहले होगा श्रवण वाचन, ठीक है। उसके बाद सबसे पहले होगा श्रवण कौशल, उसके बाद उच्चारण, फिर वाचन और उसके बाद लेखन। नेक्स्ट एटीन है, भाषा शिक्षण में दृश्य श्रव्य साधनों के प्रयोग का मुख्य प्रयोजन है। दृश्य श्रव्य साधनों के प्रयोग का मुख्य प्रयोजन क्या है? ऑप्शन, शिक्षण में विविधता लाना, विद्यार्थियों की विभिन्न इंद्रियों को क्रियाशील बनाना, रोचकता का संचार करना या मनोरंजन करना। तो दृश्य श्रव्य साधनों के प्रयोग का मुख्य प्रयोजन क्या होता है? तो इसका जो आंसर है, देखिए सभी जो आंसर आपको ऑप्शन जो है वो सही लग रहे हैं, लेकिन यहाँ पर जो मुख्य है, फिर वही मुख्य बात आ गई, तो सबसे सटीक आंसर ये होगा कि जो हमारी इंद्रियाँ हैं उनको क्रियाशील बनाना, यही दृश्य श्रव्य साधनों के प्रयोग का प्रयोजन है। नेक्स्ट है नाइनटीन, अर्थ ग्रहण के कौशल के विकास के लिए अधिक उपयोगी है। व्याकरण शिक्षण, समाचार वाचन, मौन वाचन या सस्वर वाचन। तो अर्थ ग्रहण का कौशल यानी कि यहाँ पर अर्थ ग्रहण करना है, तो उसके विकास के लिए कौन सा अधिक उपयोगी रहता है? व्याकरण शिक्षण ये तो बिल्कुल नहीं रहता है, समाचार वाचन ये भी इतना नहीं रहता है, सस्वर वाचन इससे भी अर्थ ग्रहण नहीं होता है, लेकिन जब हम मौन वाचन करते हैं तो इससे अर्थ ग्रहण के कौशल का विकास होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन ट्वेंटी, अच्छी परीक्षा के लिए आवश्यक है। क्या आवश्यक है? विश्वसनीयता, वस्तुनिष्ठता, विभेदीकरण या सभी। तो जो अच्छी परीक्षा है या फिर वस्तुनिष्ठ परीक्षा है तो उसके लिए आवश्यक क्या होना चाहिए? तो जो भी परीक्षाएँ होती हैं उसके लिए सबसे अहम बात होती है कि वो एक विश्वसनीय होना चाहिए, वस्तुनिष्ठ होना चाहिए, उसमें विभेदीकरण पाया जाना चाहिए। तो ये सभी जो हैं वो उसमें आवश्यक रहते हैं। तो इसी तरीके से हम करते रहेंगे प्रैक्टिस। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.